नमस्कार। दिनांक 17 जून 2023 से 4 नवंबर 2023 तक शनिदेव वक्री रहेंगे। जब प्रमुख तारा ग्रह वक्री हो जाते हैं और उसमें भी जो ग्रह कर्म के अनुसार फल करे, जब वो वक्री रहते हैं तो उसे दो श्रेणीबद्ध स्थितियों में देखने की ज़रूरत रहती है। यदि आपकी जन्मकालिक स्थितियों में शनिदेव वक्री हैं और जब अभी वक्री हो जाएंगे यानी 17 जून से, तो परिणामों की जो दशा दिशा है वो अलग है। जन्मकालिक आधार पर मार्गी और अभी जब वक्रगत अवस्थाओं के साथ में आ जाएंगे तो जो परिणामों की शुभता है उसमें थोड़ी सी कमी भी आने लगती है। अब पहली बात यह कि चर्चा हम धनु राशि के जातकों के लिए लेकर उपस्थित हुए हैं शनिदेव के वक्री प्रभाव के साथ। धनु राशि के जातकों को साढ़े सात ही समाप्त हो चुकी। शनिदेव नैसर्गिक तौर पर जहां बेहतर फलाफल देते हैं, पराक्रम भाव, वहीं पर अपनी स्थितियों को लिए हुए। यहाँ गुरु एवं राहु पर शनिदेव की तीसरी दृष्टि रहने वाली होगी। चांडाल दोष पंचम भाव के साथ में बना हुआ है, परंतु इनकी जो तीसरी दृष्टि है वो बेहतर कही जाती है। इसी के साथ में अपने नीचस्थ राशि स्थान पर यह दृष्टि रहने वाली होगी। तो जो संघर्षों की स्थितियां होती है वो निरंतर आगे बढ़ती हुई प्रतीत होती है, परंतु उसमें सकारात्मकता भी निकल कर आती है। तो सबसे पहले आप ये देखिएगा कि यदि जन्मकालिक आधार पर शनिदेव आपकी कुंडली में वक्री हैं, इसको देखने का तरीका ये है कि जब आप जन्मपत्री का पहला पृष्ठ खोलेंगे तो वहाँ जो अंशगत व्यवस्थाएं हैं इसके साथ में यदि व लिखा हुआ है शनिदेव के आगे तो शनिदेव वक्री हैं। जो हस्तरचित कुंडलियाँ बनती थी उसमें प्लस का साइन कर दिया जाता था, जो आज भी मुसलसल जारी है। यानी इसका अर्थ यह है कि शनिदेव वक्रगत आधार में है। अब जन्मकालिक आधार पर भी वक्री और अभी भी जब वक्री हो जाएंगे, कोई प्रमोशन लंबे समय से अटकी हुई है। साथ ही साथ में जो इनका चेष्टा बल है वो व्यक्ति विशेष के नैसर्गिक पुरुषार्थ को भी सामने लेकर आता है। कामकाजी जीवन में जिस ताकत के साथ में आप चलना चाहते हैं वो अब आपके साथ बनी रहेगी। शत्रु जो लंबे समय से हावी थे, आपके किसी भी प्रोजेक्ट में बारंबार कोई व्यक्ति विशेष अड़चन डाल रहा था, जिस वजह से मन व्यथित था, अव्यवस्थित था, उससे अब आप संभल कर आगे बढ़ सकते हैं। इस यात्रा का प्रमुख चर्चाक्रम ये भी, दूसरे अर्थों में आप ये भी गौर कीजिएगा कि जो यहाँ यात्राएं लगातार चला करती हैं जीवन के भीतर, मार्केटिंग संबंधी कामकाज है, अपने बिजनेस के एक्सपेंशन की तरफ जाना है, एक से दूसरी जगह ट्रैवल के जो मोड होते हैं और उसके साथ में चलता हुआ एक जो शारीरिक स्तर होता है उसमें थकान नहीं है, लगातार एक ऊर्जा है, उस ऊर्जा की वजह से आप काफ़ी कुछ हासिल करने वाले होंगे। जॉब में जो टेक्निकल प्रोस्पेक्ट्स के साथ में जुड़े हुए महानुभाव होते हैं, जिनके लिए लंबे समय से कोई भी चेंज सामने नहीं आ पा रहा था, साढ़े सात ही बीत गई, उसके बाद भी यहाँ जैसे एक्सपेक्टेशंस हम रख रहे थे उसके इंडिकेशन तो मिले, 5 से 6 राउंड ऑफ इंटरव्यू किसी ऑर्गेनाइजेशन में हुए, परंतु जहाँ हमको पहुँचना था वहाँ नहीं पहुँच पाए।
ये जो समय विशेष है पूरी ही ऊर्जा के साथ में आपको उसी तरफ बढ़ाने का यत्न और प्रयत्न कर रहा है। अपने भीतर के मूल भाव में यही बात अंकित करके रखिएगा कि अब समय की रूपरेखा सकारात्मक है, उसके साथ में जीवन को एक अलग दिशा देने की आवश्यकता है। यही एक क्रम। दूसरे आधार पर आप ये भी याद रखें कि जो व्यापारिक जीवन है उसमें भाग्य का सहयोग आपके लिए निरंतर तौर पर बना हुआ और भाग्य के सहयोग के साथ में ही आप भाग्य के भरोसे बैठने वाले नहीं। जब सहयोग मिल गया, यात्रा वहां से शुरू होती है। अब कर्म की यात्रा आगे है, वो आपके साथ। और वहीं जो आप यहाँ पर अपनी क्षमताओं की बात करते हैं, किसी भी कामकाज के अंदर हम उतर रहे हैं नए सिरे के साथ में, क्षमताएं क्या कहेंगी, पोजीशंस क्या रिफ्लेक्ट करने वाली होंगी, उसमें अटमोस्ट पॉजिटिव मेजर्स आपके साथ में, थोड़ा सा और गहराई के साथ में यदि हम चर्चा करते हैं तो आप ये पाएंगे कि कोई भी कार्य आपने हाथ में लिया है, लोगों का सहयोग मिलता चला गया, जो रूपरेखा बनाई थी उसके आसपास हम पहुंच रहे हैं। ये शक्ति संवर्धन साथ में स्टॉक मार्केट में अभी भी निवेदन है कि आप बहुत ज़्यादा संभल कर चलने का प्रयास कीजिएगा। जल्दबाजी का कोई भी अंकित सिरा आपके लिए ठीक नहीं है। दूसरे अर्थों में ये भी देखें कि जो संतान पक्ष के साथ में छोटी-छोटी बातें मनमुटाव लेकर आती है वो बढ़ सकती है। गुरु राहु पहले से ही पंचम भाव में, शनिदेव की तीसरी दृष्टि यहाँ पर मौजूद, इसी वजह से दुविधाएं बढ़ती है। हालांकि आप यहाँ शासन प्रशासन संबंधी सेवाओं की तरफ है, केमिकल संबंधी क्षेत्र विशेष में अपने एजुकेशन को लेकर चल रहे हैं, आप हैंडीक्राफ्ट संबंधी कामकाज में नए सिरे से एक्सपोर्ट संबंधी कोई भी शुरुआत करने का मानस बना चुके हैं, वहाँ पर भी ये समय आपको बेहद अच्छी ताजगी दे रहा है। मन में जो लंबे समय से डाउटफुल अप्रोच चल रही थी, ये काम हम कर पाएंगे या नहीं, रुपए पैसे के लेन देन के साथ में चीज़ें इतनी आगे तो बढ़ चुकी है परंतु एग्जीक्यूशन आएगा या नहीं, गौर करें धनेश पराक्रम में तीसरी दृष्टि से पंचम को देखते हुए वो ताकत और वो लेन देन की प्रक्रिया के साथ में बेहतरी मौजूद है। एजुकेशन की फील्ड के साथ में कुछ भी नया करना चाहते हैं उस और बढ़ सकते हैं, परंतु ये जो 3 से 4 महीने हैं बारंबार एक सेल्फ डाउट लेकर चलेंगे, क्या होगा कैसे होगा, वहीं खुद को संभालने की पूरी पूरी आवश्यकताएं आपके लिए रहने वाली होंगी। दूसरे अर्थों में आप ये भी गौर कीजिएगा कि यहाँ जो कार्य तकनीकी क्षेत्र के साथ में जुड़कर एडवांस टेक्नोलॉजी की तरफ जाता है, जो बिल्कुल नएपन के साथ में आईटी फील्ड में चलते हुए स्थितियां हैं, आप वहाँ किसी कोर्स को कर चुके हैं, अब नई एप्लीकेशन के साथ में किसी ऑर्गेनाइजेशन की ओर रुख करना चाहते हैं, इस समय को खुद के लिए बेहद शानदार मानकर चलिएगा। हायर एजुकेशन को रिलेट करते हुए अप्रोच बहुत ज़्यादा पॉजिटिव। कई बार व्यक्ति अपनी फिलॉसफी के साथ में ड्रिवन होता है, हम इस तरह से हैं और ऐसे ही खुद को प्रस्तुत करते हैं।
आप सबसे पहले उस एक प्रक्रिया से स्वयं को ये कहिएगा कि कहीं ना कहीं इस समय अंतराल के साथ में खुद को थोड़ा सा मोल्ड करके चलने की रिक्वायरमेंट भी है। ये जो मोल्डिंग अप्रोच है आपको प्रॉस्पेरिटी का एक अलग बेस और मेजर देने वाली होगी। यहाँ पर जो आध्यात्मिक ताकत है आपके भीतर की वो लगातार साथ में चल रही है। इसी आध्यात्मिक ताकत के साथ में संतुष्टि का प्रखर वेग जो निरंतरता आपको दे रहा है, यहाँ से कहीं पर भी आपको चिंतित एवं विचलित होने की आवश्यकताएं दूर दूर तक भी नहीं है। धनु राशि के जातकों के लिए एक महत्वपूर्ण बात यह भी कि शनिदेव की जो दसवीं दृष्टि यहाँ एक तरह से द्वादश भाव पर रहने वाली होगी। कोर्ट कचहरी संबंधित मामलात लंबे समय से जो लंबित थे, निर्णय नहीं आ पा रहे थे, पैतृक संपत्ति संबंधी कोई स्थितियां थी, व्यापारिक स्तर पर दो हिस्सों को लेकर विभक्त होने वाला एक आधार था, वहां पर भी आपके लिए अटमोस्ट पॉजिटिव मेजर रहने वाला होगा। वहीं जो भी कामकाज आपके लिए यहाँ पर विदेश में रहते हुए समग्रता से पूर्ण नहीं हो पा रहा था, वहाँ पर भी आपकी ताकत आपके साथ में बनी रहने वाली होगी, इसमें कोई भी दुविधा नहीं। देखिए, धनेश होकर शनिदेव पराक्रम भाव में है और इनकी दृष्टि द्वादश भाव पर है, तो जो खर्चों की स्थितियां होती है वो भी व्यक्ति को कहीं न कहीं निवेश की तरफ लेकर जाती है। व्यापार के अंदर कुछ लोग आए हैं, उनके लिए बहुत सारे एक्सपेंसेस हो रहे हैं, या फिर आप थोड़ा सा इस तरह के एक्सपेंसेस की ओर जा रहे हैं जो बिजनेस को दिखावट के स्वरूप में लेकर चलता है, वो चीज़ आगे जाकर आपके लिए ही प्रॉस्पेरिटी के बेस को इवॉल्व करने वाली होगी। इस एक ताकत एवं मूल मंत्र को अपने साथ आप निरंतर बनाकर ज़रूर रखें। वहीं जो यहाँ देवगुरु बृहस्पति और शनिदेव दोनों की दृष्टि नवम भाव पर है, साथ ही साथ में पंचम नवम पराक्रम का जो संयोग है, आप किसी रिलेशन के साथ में चल रहे हैं, घर परिवार को उसकी सूचना देना चाहते हैं और वहीं से अब जो जीवन का मंगलाचरण होता है उसको देखना चाहते हैं, वो प्रक्रिया और वो ताकत आपके साथ पूरे ही वेग में बनी हुई है। अब यदि शनिदेव मार्गीय स्थितियों में हैं जन्मकालिक आधार पर और अभी जब वक्री हो जाएंगे, नौकरी पेशा जीवन में कुछ हद तक असहज करने वाली स्थिति आ सकती है, उससे सावधानी बरतिएगा। कोई भी वर्बल कमिटमेंट आप कामकाज में कर रहे हैं, खुद को पुनः समझाएं कि वर्बल कमिटमेंट कई बार दुविधाएं दे देते हैं, उससे हमको पूर्णतया संभलना है। शनिदेव की इन स्थितियों की वजह से ही एक और बात सामने निकल कर आती है कि आप कई बार वहाँ अड़ जाते हैं और अटक जाते हैं जहाँ पर लोग आपको एक तरह से हटी समझ लेते हैं। ऐसी अवस्थाओं में अपनी जो एक तरह से समझाइश है उसके घेरे बढ़ाकर चलने का प्रयत्न करते चले जाइएगा। जहाँ लगेगा कि भाग्य का सहयोग है, वहाँ से पूर्णतया भाग्य का सहयोग प्रतिबिंबित नहीं है, उस एक अवस्था से भी खुद को संभालना है। नौकरी पेशा जीवन हो या फिर व्यापारिक जीवन, इन तीन से चार महीनों में ठहराव की आवश्यकता है।
भागदौड़ रोक कर जो स्थितियां सामने है उसके साथ में चलना और उनको ही संभालना, ये महत्वपूर्ण प्रयोजनार्थ स्थिति आपके लिए रहती है। तो उत्तम। अभी भी निरंतर तौर पर हनुमंत उपासना अपने साथ में आप करते रहिएगा। ऑटोमोबाइल और मैन्युफैक्चरिंग संबंधी कामकाज में आपका जुड़ाव है, कोई नई एजेंसी लाइन का ऑफर सामने निकल कर आ रहा है, खुद को थोड़े से ठहराव के साथ में लेकर चलने का प्रयास करें। और वहीं शनिदेव की दृष्टि सूर्य राशि स्थान पर यानी आदर्श शत्रु राशि स्थान पर, मंगल यानी शत्रु राशि स्थान पर और नीचस्थ राशि स्थान पर रहने वाली होगी। मंगल के दोनों ही राशि स्थानों को शनिदेव की स्थितियां देख रही है। आप यदि स्पोर्ट्स संबंधी पोजीशंस के साथ में जुड़े हुए हैं और वहीं आप टेक्नोलॉजी संबंधी पोजीशंस के साथ में मैनेजमेंट संबंधी डेजिग्नेशन में भी हैं, ऐसे दोनों ही अवस्थाओं के साथ में शानदार परिणाम प्रतिध्वनित हो रहे हैं। भले ही शनिदेव मार्गी अवस्थाओं में है तब भी, परंतु शुरुआती तौर पर जद्दोजहद करने की आवश्यकताएं आपके लिए रहेंगी। तो ये था धनु राशि के जातकों के लिए शनिदेव का होने वाला वक्री प्रभाव का पूरा ही चर्चाक्रम। हम इसी तरह से उपस्थित होने का प्रयत्न करते रहेंगे। धन्यवाद एवं कोटिशः आभार।